सद्गुरू, मुझे लगता है कि प्रतिभा को सफलता में कुछ जादा ही महत्व दिया जाता है जब मैं मेडिकल स्कूल में था तो मैं मार्शाल आठ सिखाता था वो मेरा पैशन था और जब भी ब्रूसली की कोई फिल्म रिलीज होती थी तो स्कूली बच्चे जुन्ड के जुन्ड में मार्शाल आठ स्कूलों में दाखिला लेते थे हम इसे ब्रूसली फेनॉमेना करेते थे कुछ ऐसे बच्चों को देखा जिनका शरीर मार्शाल आठ के लिए बिल्कुल सही था और जिनके अंदर इसके कुद्रती गुन थे और मैं सोचता था ओ, इस बच्चे को ब्लैक बिल्ट मिलेगा मगर दिल्चस्प बात ये थी कि 6 महिने बाद वो नजर ही नहीं आते थे जो लोग ब्लैक बिल्ट तक पहुंशते थे और मार्शल आठ में कुछ कर दिखाते थे वो ऐसे बचे थे जिनके अंदर कोई कौशल नहीं था कोई प्रतिभा नहीं थी वो बहुत मेहनत करते थे और उन्हें हर चीज के लिए पसीना बहाना पड़ता था मगर आखिरकार वे ही सफल होते थे इसके बारे में आप क्या कहेंगे देखिए कई वज़ाओं से मैं विस्तार में नहीं जाओंगा कई वज़ाओं से कोई व्यक्ती एक खास गोणिया विशेशता के साथ पैदा हो सकता है शारिरिगण, मांसिगण, भावनात्मगण, स्टाइल पांच साल का बच्चा भी एक स्टाइल वाला और दूसरा ढीला ढाला हो सकता है ज़रूरी नहीं है कि जिस बच्चे में स्टाइल है वो बाद में फैशन की दुनिया में ही जाए ढीला ढाला दिखने वाला बच्चा बड़ा होकर कुछ और बन सकता है जैसे जब कोई औरत प्रेगनेंट होती है तो आप नहीं बता सकते कि उसकी कोक में पलने वाला बच्चा संथ है या शैतान नवस औरत को पता होता है मा भी नहीं जानती कि वो किसी संथ को पैदा करेगी या शैतान को या किसे इसकी वज़े मैं कोहरेंट शब्त का इस्तिमाल करूँगा क्योंकि मौडर्न साइन्स इस शब्त का इस्तिमाल कर रहा है अभी आप कौन है अभी यहां बैठे हुए यह फिजिक्स है कि हर सब अटॉमिक पार्टिकल लगातार हर चीज़ के संपर्क में है आप जिसे ब्रहमांड कहते हैं वो एक जीवित जीवन और एक जीवित मन है आपने उसका सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा इकठा किया है अगर आप सिर्फ उस छोटे से हिस्से के साथ काम करेंगे जिसे आपने इक अठा किया है जीवन और बुद्धी दोनों के रूप में तो आप एक स्थर पर काम करेंगे अगर आप जरूरी काम करते हैं अपने द्वारा बनाई गई सीमाओं के बंधनों को तोड़ने के लिए तो एक ऐसी बुद्धी जो किसी की भी समझ से परे है किसी के भी अनुमान से परे है वो आपके लिए उपलब्ध होगी एक बार या आपको उपलब्ध हो गई तो लोग आपको सुपर यूमन समझने लगेंगे ये सुपर यूमन होने के बारे में नहीं है इसका सार है ये जानना कि इनसान होना ही सुपर है इनसान होने के महत्व उसकी विशालता को समझा नहीं गया है इसलिए हम हमेशा किसी तरह की mathematical calculation में उलजे रहते हैं ठीक है इस व्यक्तिक IQ इतना है तो वो शायद ये बनेगा ये Newton का नियम है कि इस धर्ती पर चलने वाली हर चीज गनिती सटीकता से या ज्यामिती सटीकता से चलती है जैसे अगर आप एक pendulum लेते हैं तो उसकी लंबाई तय करेगी कि वो कैसे जूलेगा तोप का गुला कहां तक जाएगा ये उसके मास, velocity और trajectory पर निर्भर करता है ब्रह्मान इस तरह काम नहीं करता क्योंकि इसमें आप जिसे भौतिक और अभौतिक समझते हैं ये दोनों तरह की चीजे मिली जुली हैं इस इंसान के भीतर भी, भौतिक जीव, मनोवैग्यानिक जीव, भावनात्मक जीव और आप जिसे मैं कहते हैं, आपके भीतर का जीवन, वो मूल-भूर जीवन प्रक्रिया ये सब अलग-अलग आयाम है और आपका सबसे अंद्रूनी केंद्र च्योंकि बागी सारे शब्द दूशित हो गए हैं, मैं जीवन शब्द का प्रयोग करूँगा या सिर्फ आप, जिसे आप मैं कहते हैं, ये, अगर आप इसे अनुमती दें, अगर आप इसकी पहचान किसी भी रूप के साथ या अपने शरीर के साथ, या उन दूसरी पहचानों के साथ नहीं जोड़ते, जो आपने ले रखी हैं, तो इसे पता है कि अपने आसपास की हर चीज के साथ कैसे जोड़ा जाएं, जब हम कहते हैं कि किसी ने बहुत महनत की, तो दरसल वो बस अपनी पहचान की सीमा को स्ट अबिलियत के बाहर लगती थी, वो उसकी हो जाती है, चमतकारी रूप से, मैं आपको सैकडों ऐसे लोग दिखा सकता हूँ, जो मेरे पास आते हैं, हम कुछ समय तक उनको तयार करते हैं, और फिर दीक्षा देते हैं, आप देखेंगे कि 24 घंटे में उनके चेहरे का आकार बदल जाएगा, उनके जनेटिक्स बदल जाएगे, आप उनकी तस्वीरों को देखेंगे तो पाएंगे कि रातो रात वो काफी हद तक बदल गए, ऐसा सिर्फ उनकी पहचान के विस्तार के कारण होता है, तो भारती आध्यात्मिक परिवेश में हमें आध्यात्मिक का मतल भव में एक ठोज चीज की तरह है, मगर मॉडन फिजिक्स आपको बता रहा है, और मेडिकल साइंस भी ये कहना शुरू कर रहा है, या किसी को बात समझ ना आए, तो दो मिनिट तक अपनी नाग बंद रखिए, तो उन्हें समझ आ जाएगा कि उनका अलग अस्तित्त्त नह जाती हैं, जिने आपने कभी संभव नहीं माना था, जैविक पहचान आपकी सबसे ज्यादा सीमित करने वाली पहचान है, क्योंकि ये आपके शरीर तक सीमित होती है, कोशिश करके आप उसे तोड़ सकते हैं, चाहे आप किसी भी रूप में कोशिश करें, ज्यादा तर लो अगर आप इस सीमा को तोड़ देते हैं, सब अटॉमिक पार्टिकल्स लेंदेन कर रहे हैं, बुद्धी लेंदेन कर रही है, सिर्फ आप पूरे खेल से चूक रहे हैं। अगर आप इस खेल से नचूकें, अगर आप जीवन के खेल में बने रहें, विचारों और भावनाओं के खेल में नहीं, अगर आप जीवन के खेल में रहें, तो अचानक आप जो चाहें वो कर सकते हैं, सिर्फ ये ये वो नहीं। एक इंसान ऐसा कर सकता है, बस अगर वो अपनी सीमाओं को तोड़ दे, ये सीमाओं कैस तरों पर हैं, मगर सबसे मूलभूत चीज है, पहचान.